निजामुद्दीन इलाके में हुए धार्मिक आयोजन मरकज में शामिल हुने वाले लोग अब देश भर में फैलते दिख रहे हैं जिसके बाद कोरोना का खत्रा बढ़ गया है वहीं खबरों की माने तो मरकज में शामिल हुए 86 लोग बिहार भी पहुँचे थे हाला की अभी ये जानकारी नहीं मिली है कि बिहार के किन शेहरों में ये लोग फिलहाल मौजूद हैं लेकिन बिहार पुलिस सूचना के बाद से इन लोगों की तलाश में जुड़ गई है पुलिस के हाथ जो अब तक एहम सुराग लगा है वो इन सभी का मुबाइल नंबर है जिसके बाद साइबर सेल इन सभी लोगों की जानकारी जुटा रहा है और लोगों तक पहुँचने का प्रयास हो रहा है साइबर सेल की जाँच के मुताबक इसमें से दस लोग अररिया और कई लोग किशनगंज पहुँचे हैं अररिया पहुँचने वालों में सभी मलेशिया से आये हैं आपको बता दें कि दस विदेशी लोग जिनहें पटना में बीते दिनों कुर्जी मस्जिद के पास से पकड़ा था वो अधिकतर बांगलादेश, किर्गिस्तान और मलेशिया के थे इनहीं के साथ आये साथ लोगों को फुलवारी से पकड़ा गया था यहां से पकड़े गए लोगों को आईसोलेशन में रखा गया है न्यूस डेस्क